यूपी के लखीमपुर खीरी से है, जहां लखनऊ के नोडल अधिकारी कमिश्नर रंजन कुमार चार दिवसीय दौरे पर हैं। इस दौरान कमिश्नर रंजन कुमार भारत नेपाल सीमा पर बाढ़ और कटान प्रभावित गांवों का के हालातों का जायजा लेंगे। साथ ही प्रभावित ग्रामीणों से उन्होंने मुलाकात भी की। इसके अलावा उन्होंने राहत सामग्री वितरित किए जाने को लेकर एसडीएम निघासन ओम प्रकाश गुप्ता को निर्देश भी दिए। यूपी के लखीमपुर खीरी में गाय को बचाने के चक्कर में एक कार अनियंत्रित होकर डिवाइडर से जा टकराई और इस हादसे में भाजपा नेता के भतीजे समेत दो लोगों की मृत्यु हो गई, जबकि दो लोग गंभीर रूप से घायल हुए। हादसे की सूचना पाकर पहुंची पुलिस ने दोनों घायलों को अस्पताल पहुंचाया, जहां से उन्हें लखनऊ रेफर किया गया है। यूपी के लखीमपुर खीरी में अवैध शराब का कारोबार करने वालों पर पुलिस ने शिकंजा कसा है। ऐसे में पुलिस प्रशासन की ओर से चलाए गए विशेष अभियान के तहत तिकोनिया कोतवाली पुलिस और आबकारी विभाग की टीम ने संयुक्त कार्रवाई कर खैरटिया रेलवे क्रॉसिंग के पास से एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया है। साथ ही आरोपी से 900 लीटर अवैध कच्ची शराब भी बरामद की। फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है।